हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे live Option trading के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम live Option trading करने वाले हैं और यहाँ पर मैं जो भी ट्रेड लूंगा तो ट्रेड करने के पीछे का आपको लॉजिक भी बताऊंगा कि भैया अगर यहाँ पर हमने बाई किया तो बाई करने के पीछे का लॉजिक क्या था, और सेल करूंगा तो वो भी आपको दिखाऊंगा, और लास्ट में लॉजिक एकदम बढ़िया से कंप्यूटर के स्क्रीन पर भी बताऊंगा, तो आपको सब चीज़ समझ में आएगा। तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर यहाँ पर मेरा लॉस हो गया ना तो मैं अपने उस लॉस को रिकवर करके दिखाने वाला हूँ। देखते हैं मैं अपने लॉस को रिकवर कर पाऊंगा या फिर नहीं, बट जानबूझकर तो लॉस करूंगा नहीं, क्योंकि ज़्यादा पैसे के साथ में ट्रेड करूंगा तो मेरा लॉस होने का भी चांस काफ़ी ज़्यादा रहेगा। अगर लॉस होगा तो बहुत ज़्यादा होगा, और जब ज़्यादा लॉस होगा तो रिकवर करने में भी मज़ा आएगा। बट दोस्तों option trading is very risky. Option trading काफ़ी ज़्यादा रिस्की है। अगर आप लोग ट्रेडिंग कर रहे हो तो सीख कर करिएगा, बिना सीखे मत करिएगा, नहीं तो आपका पूरा का पूरा पैसा लॉस हो जाएगा। और अगर आपको ट्रेडिंग सीखना है तो मेरा जो daily option trading free course का वीडियो आ रहा है ना भैया, उस वीडियो को जरूर देखना, आप ट्रेडिंग जल्द से जल्द सीख जाएंगे। तो चलिए हम स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और सब कुछ लाइव ट्रेड लेते हैं और आपको लाइव दिखाते हैं। तो चलिए स्क्रीन पर चलते हैं।
तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर मैं आपको एकदम लाइव बाई और सेल करके सिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर हर चीज़ आपको लाइव दिखाऊंगा, इसलिए लास्ट तक देखिएगा। तो सबसे पहले मैं एक पुट ऑप्शन को बाई करूँगा, क्योंकि यहाँ से हमें लग रहा है मार्केट नीचे आने वाला है, ठीक है। और एक ट्रेंड लाइन जैसा बन रहा है। मैं आपको लॉजिक के साथ में हर चीज़ सिखाऊंगा। थोड़ा सा मैंने आपको चार्ट इसलिए दिखाया ताकि आप भी जानते रहिए कि हाँ कहाँ पर मैं बाई करने वाला हूँ, ठीक है। और लास्ट में मैं आपको एकदम लॉजिक कंप्यूटर के स्क्रीन पर भी सिखाऊंगा और बीच-बीच में मैं ऐसे आपको दिखाता रहूँगा। तो मैं पुट ऑप्शन को बाई करने वाला हूँ, यहाँ से बाई पर क्लिक किया, ठीक है। यहाँ पर बहत्तर लोट डाल दिए हुए हैं, यानी कि बहत्तर तो बाई होगा नहीं, ठीक है, मिड कैप है तो छप्पन लोट बाई होता है, यहाँ पर छप्पन कर दिए हैं। अब साठ रुपये के भाव पर यहाँ पर अभी डाला हुआ है और मार्केट प्राइस उनसठ रुपया चल रहा है, ठीक है, उनसठ रुपया, साठ रुपया, इकसठ रुपया। तो यहाँ पर मैं भी इकसठ रुपये के लिमिट प्राइस पर बाई करने वाला हूँ। तो यहाँ से मैं बाई पर क्लिक किया जैसे, तो ऑर्डर प्लेस्ड हो चुका है। यहाँ पर साठ रुपया पर जैसे ही आया, देखो यहाँ पर ये बाई हो चुका लगभग, ठीक है। अभी बाई नहीं हुआ है, देख सकते हो बाई नहीं हुआ है, हमें ऐसा लगा बाई हो गया बट बाई नहीं हुआ है। तो यहाँ पर अभी जैसे ही साठ रुपये के नीचे एकदम आएगा, साठ रुपया साठ पैसा चल रहा है, पचहत्तर पैसा चल रहा है ना, तो इसलिए बाई नहीं हुआ। और देखो जैसे ही साठ रुपये के नीचे आया तुरंत बाई हो गया ये, मैं भी आपको यहाँ से दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जीक्यूट हो चुका है और जैसे ही एग्जीक्यूट हुआ है हमें यहाँ पर थोड़ा सा लॉस दिखाया, इसके बाद थोड़ा सा प्रॉफिट, फिर से लॉस, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो भी प्रॉफिट लॉस होगा तेज़ी से होगा। सबसे पहले हम स्टॉप लॉस को लगाएंगे भाई, यहाँ पर साठ रुपये के भाव पर लिए तो पचास रुपये के भाव पर स्टॉप लॉस लगाएंगे, ठीक है। यानी कि पर क्वांटिटी के पीछे हम दस रुपये लॉस सहने वाले, इससे ज़्यादा का लॉस नहीं ले सकते। और स्टॉप लॉस को लगाना बहुत ज़रूरी है। अगर हम स्टॉप लॉस को नहीं लगाते हैं तो हमारा पूरा पैसा एक दिन के अंदर लॉस हो सकता है। तो स्टॉप लॉस मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है, स्टॉप लॉस ज़रूर लगाना चाहिए। इसलिए स्टॉप लॉस देखो यहाँ पर पचास रुपये पर हम किए ना, जैसे ही प्लेस सेल ऑर्डर पर क्लिक करेंगे तो ये मेरा स्टॉप लॉस जो है एकदम बढ़िया तरीके से लग जाएगा, ठीक है। अभी देखो उनसठ रुपये के भाव पर मार्केट चल रहा है तो पचास रुपये पर हमने इसको क्लिक किया हुआ है। जैसे ही यहाँ पर प्लेस ऑर्डर पर करेंगे तो ये प्लेस हो जाएगा, बट थोड़ा सा ऐसे रुक कर देख रहे हैं कि मार्केट का क्या मोमेंटम है। देखो अभी सत्तावन रुपया से अट्ठावन रुपया चल रहा है, सत्तावन अट्ठावन, ठीक है। और पचास के नीचे स्टॉप लॉस लगाने का ये फ़ायदा होता है कि पचास रुपये के नीचे आएगा तो मेरा उससे ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, ठीक है। अभी देखो एग्जीक्यूट हो चुका है, मैंने जैसे किया पचास पर लग गया है और अभी थोड़ा सा हमें यहाँ से प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये प्रॉफिट लॉस होते रहते हैं और मार्केट में जो चार्ट पैटर्न बन रहे हैं, ट्रेंड लाइन बन रही है, हम कंप्यूटर की स्क्रीन में अपने एकदम सामने देख रहे हैं। देखिएगा भैया, बहुत ही मज़ेदार ये वीडियो होने वाला है, ठीक है। काफ़ी बड़ा यहाँ पर लॉस भी लेने वाले हैं, काफ़ी बड़ा यहाँ पर प्रॉफिट भी लेने वाले हैं। तो ये आप लोग के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। बस वीडियो को लास्ट तक देखिए और लाइव मार्केट में सीखिए कि ये कितना ज़्यादा रिस्की होता है, बिना सीखे मत करिएगा। अभी मेरा लॉस काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, उन्नीस हज़ार अट्ठारह हज़ार के लगभग में मेरा लॉस यहाँ पर हो रहा है। और यहाँ पर मैं जो स्टॉप लॉस को लगाया हूँ ना, वो पचास रुपये के भाव पर लगाया हूँ। और यहाँ पर एल टी पी यानी कि जो अभी प्राइस चल रहा है इसका करंट बावन रुपया तिरपन रुपया चल रहा है। तो ये जैसे ही घट कर पचास रुपये के भाव पर आएगा मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा देखो जैसे ही पचपन हुआ यहाँ पर ग्यारह हज़ार का भी लॉस हो गया, ठीक है, बारह हज़ार दस हज़ार का लॉस। तो यहाँ पर ज़्यादा पैसे के साथ में हम ट्रेड कर रहे हैं, इसलिए मेरा जो स्टॉप लॉस है वो थोड़ा बड़ा है, ठीक है। वैसे पर देखा जाए साठ रुपये पर लेकर पचास रुपये पर लगा हूँ, स्टॉप लॉस तो छोटा ही है, ठीक है, क्योंकि मिड कैप के अंदर हो गया चाहे निफ्टी बैंक निफ्टी फिर निफ्टी, दस रुपया इधर उधर होता ही रहता है। बट हम एक सही जगह पर बाई किए हैं। अगर यहाँ से मेरे फेवर में मार्केट आता है तो हमें बहुत बड़ा प्रॉफिट हो सकता है, बट यहाँ से हमारे निगेटिव डायरेक्शन में जाता है तो लॉस भी हो सकता है, बट लॉस होगा तो हम स्टॉप लॉस उसके लिए लगाए हुए हैं, हमें उतना बड़ा लॉस नहीं होगा, ठीक है। अभी यहाँ पर बने रहिए, देखते रहिए। चौवन पचपन पर मार्केट चल रहा है और यहाँ पर तेरह हज़ार रुपये के लगभग में ये नुकसान बढ़ गया है, चौदह हज़ार का नुकसान हो रहा है, यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये का नुकसान हो रहा है, ठीक है। सोलह हज़ार के करीब पहुँचने वाला है, सोलह हज़ार सत्रह हज़ार का नुकसान हो गया। फिर से ये मतलब एक बार जो घटा था लॉस वो फिर से यहाँ से बढ़ना स्टार्ट हो गया है। बट सब कुछ लाइव में दिखा रहे हैं यार आप लोग को, इसलिए वीडियो को लाइक करिएगा। और देखो भाई, Option trading बहुत ज़्यादा रिस्की है। मैं ट्रेडिंग सीखा हूँ, यहाँ पर फिर भी मेरा लॉस हो रहा है, मेरे अगेंस्ट में मार्केट जा रहा है। तो आप लोग अगर नहीं सीखे हैं तो आप समझिए कि आपका कितना ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि बिना सीखे ट्रेडिंग को नहीं करना चाहिए। अभी देखो चौबीस हज़ार के लगभग में मेरा लॉस चला गया, बाईस हज़ार, तेईस हज़ार। देखो जैसे ही अट्ठाईस हज़ार मेरा लॉस हुआ, ऑटोमेटिक ये सेल हो गया, क्योंकि हमने लिमिट लगाया हुआ था। देखो बाई प्राइस में साठ रुपये पर बाई किए थे और यहाँ पर पचास रुपये पर ये ऑटोमेटिक सेल हो गया। तो स्टॉप लॉस लगाने का ये फ़ायदा होता है, क्योंकि देखो मार्केट अभी उनचास पर चल रहा था, ठीक है। अब इसके कितना भी नीचे जाए हमें इससे ज़्यादा लॉस नहीं हो सकता है। तो हमारा एक बार यहाँ पर लॉस हो गया है, अभी हम थोड़ा सा वेट करेंगे, इसके बाद सेकंड ट्रेड करेंगे, इसको रिकवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अगर मैं फिर से ट्रेड लिया, फिर से नुकसान हो गया, तो हम उसके बाद एक और ट्रेड करेंगे, फिर उसके बाद रिकवर करने की कोशिश करेंगे। और लगातार अगर मेरा तीन ट्रेड में नुकसान हो जाएगा तो फिर इसके बाद हम ट्रेड नहीं करेंगे, हम नेक्स्ट डे ट्रेड करने की सोचेंगे, ठीक है। तो अभी जितने पर हमने सेल किया हुआ है उतने पर ही लगभग मार्केट यहाँ से चल रहा है। तो अभी हम थोड़ा सा यहाँ से देखते हैं मार्केट, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर उनचास रुपये के भाव पर चल रहा है ना। तो यहाँ से मैं थोड़ा सा आपको यहाँ से चार्ट वगैरह भी दिखाने की सोचूंगा, क्योंकि यार बिना चार्ट देखे कुछ भी आपको समझ में नहीं आएगा कि मेरा कहाँ पर लॉस हुआ है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर अभी हम ऑर्डर हिस्ट्री पर आकर दिखा देते हैं कि एक लाख अड़सठ हज़ार रुपये लगाकर हमने बाई किए थे और हमने सेल किए हुए तो एक लाख चालीस हज़ार रुपये में, यानी कि मेरा यहाँ पर साफ साफ अट्ठाईस हज़ार रुपये का लॉस हो गया है, ठीक है। अब हम यहाँ से यार एक बार आपको चार्ट दिखा देते हैं मिड कैप का। यहाँ पर देख सकते हो मार्केट नीचे के डायरेक्शन में आ रहा था और जैसे ही हमने ट्रेड यहाँ पर लिया, मेरा मेरे निगेटिव में मार्केट चला गया और यहाँ पर मेरा लॉस हो गया। तो यहाँ पर ना एक ट्रेंड लाइन बन रही है, बट ये मोबाइल का स्क्रीन है, छोटा-छोटा मोबाइल में दिखता है, इसलिए मोबाइल में हम ड्रॉ नहीं किए हैं। हमारे सामने कंप्यूटर लगा हुआ है तो हम कंप्यूटर में यहाँ पर देख रहे हैं। थोड़ा सा वेट करते हैं एंड नेक्स्ट ट्रेड लेते हैं। तो दोस्तों अभी हम आ गए हैं फिर से एक बार स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर मेरा जो अट्ठाईस हज़ार रुपये का लॉस हुआ है उसको हम रिकवर करने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पर हमें लग रहा है कि मार्केट अभी ऊपर के डायरेक्शन में जा सकता है, मैं चार्ट देख रहा हूँ सामने, तो इसलिए यहाँ पर हम कॉल ऑप्शन को बाई करने वाले हैं। तो यहाँ पर छप्पन लोट को फिर से बाई करेंगे और उनसठ रुपये पर यहाँ पर हम लिमिट लगा दिए हुए हैं, ठीक है। जैसे ही उनसठ पर आया, देखो यहाँ पर ये तुरंत बाई हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर तुरंत हम स्टॉप लॉस को भी लगा देते हैं क्योंकि ऑलरेडी अट्ठाईस हज़ार रुपये का लॉस हो गया है, तो कहीं अचानक से मेरे निगेटिव मार्केट ना आ जाए, ठीक है, मेरा ज़्यादा लॉस ना हो जाए, इसलिए हम फिर से स्टॉप लॉस लगा दिए हुए हैं। यानी कि लॉस होगा तो हमें छोटा-छोटा लॉस होगा एंड प्रॉफिट होगा तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो देखो पाँच हज़ार के प्लस में प्रॉफिट चल रहा है और ये जो रेजिस्टेंस एरिया है वहाँ पर ऊपर हमने बाई किया हुआ है, ठीक है। देख सकते हो ग्यारह बजकर यहाँ पर अट्ठावन मिनट पर हमने इस ट्रेड को बाई किया हुआ है, ठीक है। तो कैंडल वैंडल दिखा दे रहे हैं। अभी लॉजिक जो है बाई करने के पीछे का मैं आपको स्क्रीन के ऊपर समझाऊंगा, कंप्यूटर के स्क्रीन के ऊपर समझाऊंगा कि हमारा यहाँ पर पहला ट्रेड में लॉस क्यों हुआ। और यहाँ पर जो मैं नीचे के साइड में बाई किया हूँ, सॉरी यहाँ पर मैं कॉल साइड के लिए बाई किया हूँ, इसका भी मैं लॉजिक समझाऊंगा आपको, ठीक है। तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट हो रहा है, बट ये प्रॉफिट बहुत ज़्यादा नहीं है मेरे लॉस के हिसाब से, क्योंकि पैसे में मोमेंटम हो रहे हैं और थोड़ा-थोड़ा बस मोमेंटम हो रहा है, इससे पैसा का प्रॉफिट हो जा रहा है, ठीक है। अभी तक तो इस वाले ट्रेड में प्रॉफिट में हूँ, तीन हज़ार, अट्ठाईस सौ, बाईस सौ, देखो तुरंत यहाँ पर लॉस में आ गया, यानी कि हल्का सा प्रॉफिट दिखाया, तुरंत यहाँ से लॉस में पाँच हज़ार का लॉस हो रहा है, अभी छः हज़ार हो गया था। तो देख सकते हो निगेटिव में मार्केट थोड़ा सा हमारे आ गया है, मैंने बीच के पार्ट को कट कर दिया हुआ है। एक बड़ी सी रेड कैंडल स्टिक मेरे निगेटिव फेवर में आ गई है, ठीक है, इसलिए हमें थोड़ा सा ज़्यादा लॉस हो रहा है। अभी थोड़ा सा वेट करते हैं। और जो ये इंडिकेटर है, इंडिकेटर के नीचे इंडिकेटर में जैसे ही टच करेगा मेरा स्टॉप लॉस हीट हो जाएगा, ठीक है। सब कुछ देख कर हमने यहाँ पर लगाया हुआ है।
तो अभी मैं आपको ये चार्ट दिखा रहे हैं, तो चार्ट से अभी हम थोड़ा साइड में आते हैं। यहाँ पर देख सकते हो उनचास रुपये पर लगाए हैं और बावन रुपया तिरपन रुपया चल रहा है, ठीक है। जैसे ये चार रुपया और घटेगा, जैसे उनचास पे के भाव पर आएगा तो मेरा स्टॉप लॉस जो है यार हिट हो जाएगा, ठीक है। खैर कोई बात नहीं, हमने सही जगह पर ट्रेड लिया हुआ है, स्टॉप लॉस तो मार्केट में होते ही रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अभी चौदह, पंद्रह हज़ार, सत्रह हज़ार, तेईस हज़ार का लॉस, कितना तगड़ा ये लॉस बढ़ रहा है। चौबीस हज़ार, पच्चीस हज़ार का लॉस होने लगा है, ठीक है, चौबीस हज़ार। तो जैसे अट्ठाईस हज़ार जाएगा ये लॉस, फिर से स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और अट्ठाईस हज़ार पर फिर से ये बुक हो जाएगा और टोटल मिलाकर हमें छप्पन हज़ार रुपये का लॉस हो जाएगा। देखो यार तुरंत ये स्टॉप लॉस भी हिट हो गया और मैंने आज ड्रो दो ट्रेड किया, दो के दोनों ट्रेड में हमारा लॉस हो गया है, ठीक है, अट्ठाईस हज़ार रुपये का लॉस, ठीक है। अब हम थोड़ा सा वेट करते हैं, नेक्स्ट ट्रेड लेते हैं। तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ फिर से एक बार स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर मेरा छप्पन हज़ार रुपये का लॉस हो चुका है और मैं इस लॉस को इस बारी रिकवर कर सकता हूँ, हमें ऐसा लग रहा है क्योंकि मेरा कॉन्फिडेंस काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि अब हमने मार्केट को एकदम भाप लिया हुआ है। तो छप्पन लोट को फिर से बाई करेंगे। ये मिड कैप में ज़्यादा से ज़्यादा छप्पन लोट को ही एक बार में बाई किया जा सकता है। अड़तालीस पर मार्केट चल रहा है तो अड़तालीस रुपये के भाव पर हम लिमिट लगा दिए हुए हैं। जैसे ये अड़तालीस के नीचे आएगा, देखो तुरंत ही नीचे आया और यहाँ पर ये ऑर्डर हीट हो गया, ठीक है। तो अभी मैं आपको इसका चार्ट दिखाऊंगा कि यहाँ पर हमने इस बार पुट ऑप्शन को बाई क्यों किया, ठीक है। हमने दो तीन बार देखा बट मेरे फेवर में मार्केट नहीं आया। इस बार तो हम मार्केट को एकदम भाप लिए हुए हैं कि मार्केट करना क्या चाह रहा है और आज के दिन मार्केट क्या करने वाला है। तो यहाँ पर देख लीजिए पाँच हज़ार का नुकसान हो रहा है, तो सॉरी प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पर सात हज़ार का प्रॉफिट। मुँह से भाई नुकसान इतना ज़्यादा हो गया कि नुकसान नुकसान ही निकल रहा है। तो ग्यारह बारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट, तेरह हज़ार का प्रॉफिट, चौदह हज़ार का प्रॉफिट, ठीक है। प्रॉफिट काफ़ी तगड़ा सा हो रहा है। तो सोलह हज़ार का प्रॉफिट, सत्रह हज़ार का प्रॉफिट हो गया, ठीक है, अठारह हज़ार का प्रॉफिट। तो देखो ये मैं जो प्रॉफिट और लॉस दिखा रहा हूँ ना, कोई इसका मैं मेरा इंटेंशन नहीं है कि यार आप प्रॉफिट लॉस देखो, मैं बस ये चाहता हूँ कि यार आप ज़्यादा से ज़्यादा सीखो। जब मैं सीखा हूँ मेरा लॉस हो सकता है, तो भाई आप तो सीखे नहीं हो, आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है। तो देखो यार सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार रुपये के लगभग में मेरा प्रॉफिट हो गया है, पैंतीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, तैंतीस हज़ार, तीस हज़ार, ठीक है। तो एक बारी ना यहाँ से मैं आपको सोच रहा हूँ कि चार्ट दिखा दूँ, ठीक है, कि कहाँ पर हमने बाई किया हुआ था और अट्ठाईस हज़ार मेरा ये जो अभी रिकवर हुआ है, ठीक है, अट्ठाईस हज़ार का अभी भी लॉस बाकी है। तो चार लाख सड़सठ हज़ार छः सौ लगाकर अभी तक बाई किए हुए हैं, अभी सेल नहीं किए हुए इस ट्रेड को। अभी देख सकते हो यहाँ पर छब्बीस हज़ार का प्रॉफिट अभी भी हो रहा है, ठीक है। तो अभी हम चार्ट आपको दिखाएंगे, बट मैं आपको ये दिखा दिया कि कितने रुपए का मैं बाई किया हूँ, ठीक है।
अभी देख सकते हो जैसे हमने पुट ऑप्शन को बाई किया हुआ है तो मार्केट लगातार मेरे ही फेवर में आ रहा है। ये एक ट्रेंड लाइन बनाकर चल रहा था और ऊपर बार बार जाकर एक रेजिस्टेंस ले रहा है, वहीं से मार्केट गिर जा रहा है। तो इसलिए जैसे रेजिस्टेंस से नीचे आया और ट्रेंड लाइन को एक ब्रेक किया, मैं कंप्यूटर में देख रहा हूँ, अभी आपको बता रहे हैं ना कि लॉजिक समझाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मेरे फेवर में आया है और यहाँ पर बारह पचपन हो रहा है, ठीक है। तो मैं यार इसको मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, मैं अभी इसको सेल करूँगा, ठीक है। तो यहाँ से मार्केट अभी ऊपर जाने का चांस है, हमें ऐसा लग रहा है कि यहाँ से मार्केट जो है वो ऊपर निकल सकता है, तो मेरा जो लॉस प्रॉफिट है वो प्रॉफिट घट जाएगा। और मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मेरा अभी कितने तक का प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। बट थोड़ा सा यहाँ से जूम कर दिए हैं, ठीक है। यहाँ से देख रहे हो बार बार वो रेजिस्टेंस लेकर नीचे गिर जा रहा है और यहीं से एक ट्रेंड लाइन जा रही है। कंप्यूटर की स्क्रीन पे अभी आपको लॉजिक समझाएंगे तो आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो अभी देख सकते हो हल्का सा ग्रीन कैंडल स्टिक बनी है, बट फिर से ये रेड ही हो गई, ठीक है। ग्रीन रेड ग्रीन चल रही है अभी। तो हमें लग रहा है कि अभी यहाँ से मार्केट जो है वो रिकवर हो सकता है, तो इसलिए मैं इसको सेल करने की सोच रहा हूँ, ठीक है। बाकी यार सब कुछ आपको एकदम लाइव में सिखा रहा हूँ, तो इसलिए आप लोग लाइक कर दीजिए। अभी देखो मार्केट में मेरा बीस हज़ार रुपये का ही प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो अभी जैसे मैं सोचा कि सेल कर दूं, कैंडल स्टिक हल्का सा ऊपर निकल गया, इसलिए मेरा जो प्रॉफिट है थोड़ा सा घट गया है, ठीक है। तेईस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार, तीस हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है, तो थोड़ा बने रहते हैं। हमें लग रहा है कि मार्केट अभी और ज़्यादा नीचे आने वाला है, ठीक है, क्योंकि ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ है, तो इसलिए हमें लग रहा है कि मेरा ये जो लॉस है वो रिकवर हो सकता है। देखो चौंतीस हज़ार का प्रॉफिट, सैंतीस हज़ार का, चालीस हज़ार, बयालीस हज़ार, उनतालीस हज़ार का प्रॉफिट, यानी कि तेज़ी से अभी कैंडल स्टिक गिर रही है और इसलिए प्रॉफिट तेज़ी से हो गया, ठीक है। इकतालीस हज़ार का प्रॉफिट, बयालीस हज़ार, चौवालीस हज़ार का प्रॉफिट, छियालीस हज़ार का प्रॉफिट, अड़तालीस हज़ार का प्रॉफिट, इक्यावन हज़ार, तिरपन हज़ार, तिरपन हज़ार, पचपन हज़ार। तो यहाँ से मैं एग्जिट बटन पर आ जाता हूँ, मार्केट पर सिलेक्ट किया हूँ। जैसे ये साठ इकसठ हज़ार के पास में जाता है, मैं तुरंत यहाँ से इसको सेल कर दूंगा, ठीक है। अभी देखो अड़तालीस हज़ार का प्रॉफिट, पचास हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पर, पचास हज़ार, तिरपन हज़ार का प्रॉफिट यहाँ पर, ठीक है। मैं वेट कर रहा हूँ कि साठ हज़ार के पार जाए। ये चौवन पचपन हज़ार का प्रॉफिट हो गया, तिरपन हज़ार, बावन हज़ार, उनचास हज़ार, थोड़ा सा घटा है बट कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से मुझे लग रहा है कि बढ़ जाएगा, ठीक है। छप्पन हज़ार का प्रॉफिट। तो वीडियो में बने रहिए, सब कुछ लाइव दिखा रहा हूँ, इसलिए लाइक को लाइक ज़रूर करिए वीडियो को, ठीक है। पचपन हज़ार, उनसठ हज़ार, इकसठ हज़ार मैं बुक कर देता हूँ।
अभी देखो यार, जैसे ही ये इकसठ हज़ार के पास में पहुंचा, तुरंत हमने यहाँ पर इस ट्रेड को सेल कर दिया और मेरा फाइनली जो लॉस था वो लॉस रिकवर हो चुका है। और रिकवर होने के बाद में आज का मेरा जो टोटल प्रॉफिट है पाँच हज़ार नौ सौ बानवे रुपये का अभी तक का प्रॉफिट है, ठीक है। इकसठ हज़ार नौ सौ बानवे का प्रॉफिट मैंने आज किया इस वाले ट्रेड में, तब जाकर मेरा लॉस रिकवर हुआ। तो अभी चार्ट दिखा देते हैं। अभी चार्ट देख सकते हो लगातार मार्केट नीचे गिर रहा है और जैसे ही एकदम नीचे आया, ठीक है, जैसे ही नीचे आया यहाँ पर एक बजे, ठीक है, एक बजकर दो मिनट हो रहा है अभी, एक बजे जैसे ही मार्केट मतलब एक बजा, मैंने एकदम तुरंत उसको सेल कर दिया, ठीक है, क्योंकि अब मुझे लग रहा है कि यहाँ से मार्केट रिकवर हो सकता है। रिकवर हो सकता है क्या कि यहाँ से थोड़ा ऊपर जा सकता है, मेरा स्टॉप लॉस हीट करवा सकता है एंड फिर से वापस ये आ सकता है, इसलिए यहाँ पर हमने इसको सेल कर दिया। अभी दोस्तों मैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर चलता हूँ। कंप्यूटर का जो स्क्रीन है वहाँ पर आपको लॉजिक समझाते हैं कि हमने बाई किया था तो क्यों किया, सेल किया तो क्यों किया, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले अभी हम चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर और सारा लॉजिक आपको यहाँ पर बताते हैं।
तो दोस्तों अभी मार्केट क्लोज हो चुका है और यहाँ पर मैं स्क्रीन के ऊपर अब आपको लॉजिक समझाने वाला हूँ कि यहाँ पर जो हमने ट्रेड लिया वो ट्रेड लेने के पीछे का लॉजिक क्या था, ठीक है। और यहाँ पर लास्ट में यार मैंने एक ट्रेड को रिकॉर्ड नहीं कर पाया, मैं एक ट्रेड और ले लिया था जिसमें मेरा थोड़ा सा 200 कुछ रुपए का मेरा लॉस हो गया था। तो सबसे पहले मैं आपको सब चीज़ दिखा देता हूँ। देखो पहले ट्रेड में मेरा अट्ठाईस हज़ार रुपये का ये लॉस हुआ था, ठीक है। सेकेंड में भी मेरा अट्ठाईस हज़ार रुपये का लॉस हुआ। थर्ड में मेरा इकसठ हज़ार नौ सौ बानवे रुपये का प्रॉफिट हुआ। लास्ट में हमने एक ट्रेड लिया, जैसे ही मैं सोचा थोड़ा बहुत मेरा दस हज़ार का प्रॉफिट हो जाएगा कुल मिलाकर, ठीक है, तो एक एवरेज मेंटेन करना चाह रहे थे और पाँच हज़ार सात सौ का हमें प्रॉफिट दिखा। जैसे मैं मार्केट प्राइस पर सेल किया तुरंत वैसे मार्केट घट गया और यहाँ पर मेरा दो सौ चौबीस रुपये का ये नुकसान हो गया, ठीक है। तो ये तो रहा भाई, मैं आपको दिखा दिया कि आज मैंने चार ट्रेड किया, बट ये ओवर ट्रेड में आ जाएगा चार ट्रेड, खैर कोई बात नहीं, ठीक है। समझते हैं यहाँ पर देखो अभी सबसे पहले जब मार्केट यहाँ से आज नीचे आ रहा था, ठीक है, यहाँ से मार्केट ओपन हुआ, ठीक है, नीचे लगातार आ रहा था, तो यहाँ से एक बार मार्केट ऊपर हो गया, ठीक है। ऊपर होने के बाद फिर से यहाँ पर मार्केट गिरा नीचे, ठीक है। और मेरा जो पहला ट्रेड था वो मैंने पुट ऑप्शन को बाई किया था, यहाँ से एक बार ऊपर गया, नीचे गिरा, ऊपर गिरा गया, ठीक है। तो हमें लगा यार यहाँ से एक ट्रेंड लाइन जा रहा है और मैंने लाइव मार्केट में ही इस ट्रेंड लाइन को ऐसे ड्रॉ कर दिया था, ठीक है।
अब यहाँ से तो ऊपर चला गया, यहाँ से ऊपर, यहाँ से जब ऊपर गया मार्केट तब जाकर हमने इस ट्रेंड लाइन को बनाया कि हाँ यहाँ, यहाँ से ऊपर निकल गया। और इन सभी को, ये जो रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस है, ये जो हॉरिजॉन्टल रे का काम कर रहा है ये भी रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो मैंने लाइव मार्केट में सब कुछ ड्रॉ करके रखा था यार, और यहाँ पर मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन में भी इसको लाइव लगा कर दिखाया था कि पहले से ही मैं लगा कर रखा था, ठीक है। तो यहाँ से मार्केट नीचे गिरा, एक बार रेजिस्टेंस का काम किया, एक बार रेजिस्टेंस का ये भी काम किया। तो जैसे यहाँ पर हमने पुट ऑप्शन को बाई किया था ना, यहाँ पर ये वाला मार्केट निकला, ठीक है, यहाँ पर ये वाला निकला। जैसे ही भैया ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट हुआ, ठीक है, ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट हुआ, यहाँ पर हमने पुट ऑप्शन लिया था, ये नीचे आया और यहाँ से मार्केट हमें लगा कि अभी नीचे आएगा, क्योंकि यहाँ से आया और ट्रेंड लाइन के हल्का सा ये नीचे आया, ठीक है, ट्रेंड लाइन के हल्का सा नीचे आया। हमें लगा कि यार यहाँ से ट्रेंड लाइन टूटेगा अगर से ना तो बहुत ज्यादा मार्केट नीचे जा सकती है, क्योंकि ऑलरेडी यार यहाँ से देखोगे मार्केट गिरते गिरते आ रही थी। एक बार ट्रेंड लाइन लिया ऊपर गया, दो बार ट्रेंड लाइन लिया ऊपर गया, तीन बार ट्रेंड लाइन लिया, तो मुझे लगा कि इस बार ये ट्रेंड लाइन टूट जाएगा, बट टूटा नहीं। यहाँ पर मैंने जैसे ही भैया ट्रेड लिया, ठीक है, ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर हमने यहाँ पर ट्रेड लिया, पहला ट्रेड ये मेरा था पुट ऑप्शन का, और यहीं से यार मार्केट फिर से ट्रेंड लाइन का सहारा लेकर ऊपर चला गया। और जैसे ही ऊपर गया तो मेरा लॉस होने लगा और ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट पर, ठीक है, ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट पर यानी कि इस वाले कैंडल स्टिक में यहाँ पर एकदम टॉप पर हमने सेल कर दिया। और जैसे मैंने सेल किया तो मेरा अट्ठाईस हजार रुपये का नुकसान हो गया, ठीक है। अब अट्ठाईस हजार का नुकसान हो गया तो अब हम, हमें लगा ना कि यहाँ से मार्केट ऊपर जा सकता है, ठीक है, क्योंकि मार्केट यहाँ से चला गया था। अब देखिए ये थोड़ा होप में ट्रेड हो गया, क्योंकि ये पूरी तरह से ब्रेक नहीं किया था, मैंने ट्रेड ले लिया पहले ही। अब एक बार यहाँ से जब ऊपर गया तो हमें ये लगा कि ये रेजिस्टेंस का काम किया, यहाँ से रेजिस्टेंस, यहाँ से रेजिस्टेंस, अब यहाँ पर पहुंचा है। तो हमें ये लगा कि यहाँ से अब ये जो रेजिस्टेंस का एरिया है ये वाला टूट जाएगा, ठीक है। हमें लगा ऐसा कॉल साइड में टूटेगा तो यहाँ पर मेरा प्रॉफिट हो जाएगा, बट फिर से ये रेजिस्टेंस का लिया और यहाँ पर मैंने जो दूसरा ट्रेड लिया वो कॉल ऑप्शन का था ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट पर, ठीक है। तो हमने इस वाले कैंडल स्टिक में लगभग इस वाले में, ठीक है, यहाँ से दो कैंडल स्टिक हल्का हल्का नीचे आया तो हमने इस वाले में एक ट्रेड ले लिया, ठीक है। ये इस वाले में लिया, ये नीचे तक आ गया था तो मैंने ट्रेड लिया, मुझे लगा हल्का सा रिटेस्ट कर रहा है, यहाँ से ऊपर निकल जाएगा, बट यहाँ से हल्का सा नीचे आया, फिर ऊपर गया और यहाँ से फिर से एक बार नीचे आना स्टार्ट हो गया, ठीक है। जहां से नीचे आया और जैसे ही इस ट्रेंड लाइन के नीचे आया ना भाई, यहाँ पर नीचे आते ही यहाँ पर ये सिग्नल भी दे दिया, मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर एक सिग्नल भी मिल गया। जैसे ही ये वाला कैंडल स्टिक यहाँ पर पहुंचा, तुरंत पुट साइड के लिए इंडिकेटर ने सिग्नल दे दिया और मेरा फिर से स्टॉप लॉस हिट हो गया और मेरा फिर से अट्ठाईस हजार रुपए का नुकसान हो गया, ठीक है।
अब दोस्तों देखिए, trading के अंदर गलतियां करना अच्छी बात है, बट उन गलती से अगर नहीं सीख रहे हो तो ये फिर बुरी बात है। और हम अपने गलती को पकड़ लिए, अब कैसे पकड़े सबसे पहले बता देते हैं। जब तीसरा ट्रेड लिया उसके पहले देखिए यहाँ पर अप डाउन किया, यहाँ पर होप में ट्रेड कर बैठे, हमें लगा कि नीचे आएगा, बट यहाँ से ऊपर चला गया, ठीक है। यहाँ पर जब पहुंचा, तीन बार रेजिस्टेंस ऑलरेडी ले चुका था, तो हमें लगा कि यार यहाँ से ऊपर चला जाएगा, ये टूट जाएगा, जबकि टूटा नहीं था, टूटने के बाद में ट्रेड लिया जाता है और हम थोड़ा होप में ट्रेड कर बैठे, इसलिए मेरा यहाँ पर फिर से लॉस हो गया। अब हम भाप लिए कि जब तक ये ट्रेंड लाइन नहीं टूटता तब तक मैं ट्रेड नहीं लेता, और जब तक अगर ये ऊपर निकलता, जब तक इसके ऊपर नहीं जाता तब तक हम ट्रेड नहीं लेते, ठीक है। और हमने जो तीसरा ट्रेड लिया पुट ऑप्शन का लिया बारह बजकर चालीस मिनट पर, ठीक है, बारह बजकर चालीस मिनट पर हमने ट्रेड लिया, यानी कि इस वाले कैंडल स्टिक में ये जो डोजी वाला है इसमें हमने एक ट्रेड लिया एकदम लास्ट में, यानी कि जैसे कैंडल खत्म होने वाला था हमने इसमें ट्रेड लिया और मार्केट लगातार मेरे फेवर में आ गया। और जैसे ही मार्केट यहाँ तक आया, यहाँ तक एकदम, ठीक है, यहीं पर हमने सेल किया भैया, और उसी ट्रेड में मेरा इकसठ हजार के लगभग में प्रॉफिट हो गया, बासठ हजार के लगभग में हुआ, इकसठ हजार नौ सौ रुपए का मेरा यहाँ तक प्रॉफिट हुआ। अब यहाँ पर सेल करने के पीछे का लॉजिक समझिए, बाई करने के पीछे का आपने यहाँ पर लॉजिक देखा कि ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ, इसलिए हमने इस वाले कैंडल स्टिक में ट्रेड लिया, ठीक है। थोड़ा सा इसे जूम कर देते हैं। आपने देखा कि ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ, ट्रेंड लाइन ब्रेक होने के बाद हमने ट्रेड लिया, ये लॉजिक हो गया बाई करने का। अब यहाँ पर मैंने जो सेल किया ये कौन सा लॉजिक था, तो देखेंगे यार ये कैंडल स्टिक जब ऊपर गई थी ना, तो यहाँ से ये वाला ग्रीन की जो शैडो है यहीं से दे रही थी, तो हमें लगा कि इससे थोड़ा बहुत नीचे जा सकता है एंड यहाँ से जाने के बाद फिर से मेरा नुकसान होने लग जाएगा, ऊपर अगर से घूमेगा। इसलिए जैसे ही इस शैडो के हल्का सा नीचे यहाँ पर आया, ठीक है, यहाँ पर देखो इस वाले शैडो के नीचे है, जैसे यहाँ पर आया मैंने तुरंत सेल कर दिया और मेरा इकसठ हजार नौ सौ का प्रॉफिट हो गया, ठीक है। और प्रॉफिट बुक होने के बाद में मार्केट देख रहे हो यहाँ तक आया, फिर यहाँ तक आया, फिर यहाँ तक आया, और यहाँ तक आता मेरा जो पूरा का पूरा प्रॉफिट था वो घट जाता। फिर इसके बाद में मार्केट बाद में आया, मैं देखता रह गया, देखता रह गया और एकदम लास्ट में इधर पहुंचा था। मैं सोचा यार थोड़ा सा प्रॉफिट बना लेंगे, फिर हमने यहाँ पर एक ट्रेड लिया, ठीक है, मैंने कॉल ऑप्शन का एक ट्रेड लिया था क्योंकि मार्केट ऑलरेडी यहाँ से ऊपर जा रहा था, तो मैंने इसी वाले कैंडल स्टिक में शायद ट्रेड लिया था, वो रिकॉर्ड नहीं कर पाया, तो हल्का सा मेरा प्रॉफिट दिखाया बट <laughs> नीचे आ गया। तो मैं जैसे ही प्रॉफिट दिखाया सेल करने गया दो सौ चौबीस रुपये का इस वाले ट्रेड में नुकसान हो गया। खैर कोई बात नहीं भैया, जो मेरा इतना लॉस था वो यहाँ पर पाँच हज़ार सात सौ अड़सठ रुपये का रिकवर हो गया। तो हमारा कहने का मतलब ये है कि जब आप सीखे नहीं रहोगे, आपका लॉस हो जाएगा ना, तो आप अपने उस लॉस को रिकवर नहीं कर पाओगे। मगर सीखे रहोगे तभी ना रिकवर करोगे। और बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, पंकज भैया मेरा लॉस हो गया, रिकवर कैसे करें? तो रिकवर करने का एक ही तरीका है, सबसे पहले trading को अच्छे से सीखो। मैं बिल्कुल फ्री में इसीलिए सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।